आज मैं सर्दियों के लिए 15 पॉइंट action winter action plan की घोषणा कर रहा हूं कि 15 पॉइंट्स जो हम आने वाली सर्दियों में लागू करेंगे। एक तो पराली, दिल्ली के अंदर हमने पूसा इंस्टीट्यूट द्वारा तैयार किया गया बायो डीकम्पोजर घोल तैयार किया है उन्होंने, उसको हम मुफ्त में सारी फसलों के ऊपर जो डंठल रह जाते हैं उसके बाद कटाई के बाद उसके ऊपर छिड़कते हैं, उससे वो नरम हो जाते हैं और उसके बाद किसानों को उसको आग नहीं लगानी पड़ती। ये पिछले दो तीन साल से हम लोग कर रहे हैं, इसमें काफ़ी सफलता मिली है। पिछले साल चार हज़ार एकड़ पे किया था, इस बार हम इसे पाँच हज़ार एकड़ के ऊपर करेंगे। और हमारी कोशिश ये रहेगी कि दिल्ली में किसी भी किसान को अपनी स्टबल को, पराली को जलाने की ज़रूरत ना पड़े। धूल का प्रदूषण रोकने के लिए 6 अक्टूबर से एंटी डस्ट कैंपेन चलाया जाएगा, जिसमें एक तो है कंस्ट्रक्शन साइट्स, निर्माण जहाँ पे कंस्ट्रक्शन चल रही है, तो 500 स्क्वायर मीटर से ज़्यादा वाला जो कंस्ट्रक्शन साइट है उनके लिए हमने कंपलसरी कर दिया है कि आपको हमारे वेब पोर्टल के ऊपर रजिस्टर करना है और डस्ट कंट्रोल का वहाँ पे रियल टाइम मॉनिटरिंग किया जाएगा। इसके लिए हमने पाँच सौ छियासी टीमों का गठन किया है पूरी दिल्ली में, जो कि जगह जगह जहाँ कंस्ट्रक्शन चल रही हैं वहाँ पे जाके इसकी मॉनिटरिंग करेंगी और एंटी डस्ट हमारा प्लान जो है उसको इम्प्लीमेंट कराएंगी। 5000 स्क्वायर मीटर से ज़्यादा का एरिया जहाँ जहाँ है कंस्ट्रक्शन साइट का, वहाँ एंटी स्मॉग गन लगाना हमने कंपलसरी कर दिया है। इसके तहत पूरी दिल्ली में 233 एंटी स्मॉग गन लगाए जा रहे हैं। सड़क से जो प्रदूषण उठता है उसके लिए हमने अस्सी, अस्सी रोड स्वीपिंग मशीनें लगाई हैं ताकि उसकी वजह से प्रदूषण ना हो। 521 मशीनें पानी का छिड़काव करने के लिए लगाई जा रही हैं और 150 मोबाइल एंटी स्मॉग गन लगाए जा रहे हैं ताकि जो सड़कों से धुआं उठता है वो उसको रोका जा सके। नंबर तीन, वाहन प्रदूषण, जो वाहनों की वजह से, ट्रांसपोर्ट की तरह वजह से प्रदूषण होता है, तो पीयूसी जो pollution कंट्रोल सर्टिफिकेट है, pollution अंडर कंट्रोल सर्टिफिकेट होता है, उसकी जांच सख्त की गई है। और 10 साल और पुरा 15 साल से पुराने, 10 साल पुराने डीजल व्हीकल और 15 साल पुराने पेट्रोल व्हीकल, इनका पालन कराने के लिए, कंप्लायंस कराने के लिए सख्ती की गई और 380 टीमें बनाई गई हैं इसको इम्प्लीमेंट कराने के लिए। इसके अलावा 203 ऐसी सड़कें हैं जहाँ पे बहुत ज़्यादा भीड़ भाड़ रहती है और बहुत ज़्यादा भीड़ भाड़ की वजह से pollution हो सकता है, वहाँ पे गाड़ियाँ खड़ी रहती हैं, चलती रहती हैं। इनको डीकंजेशन करने के लिए ऑल्टरनेट रूट्स तैयार किए गए हैं और वहाँ तक गाड़ी पहुँचे उसके पहले ही उनको बताया जाएगा कि आप ऑल्टरनेट रूट ले लीजिए, इधर मत जाइए, इधर भीड़ है बहुत ज़्यादा। चौथा पॉइंट, खुले में कूड़ा जलाना प्रतिबंधित है दिल्ली के अंदर और इसको रोकने के लिए और इसको इम्प्लीमेंट करने के लिए 611 टीमों का गठन किया गया है।
जैसा मैंने कहा था कि जितनी रजिस्टर्ड इकाइयाँ हैं दिल्ली के अंदर, इंडस्ट्रियल यूनिट्स हैं, उन सारी इंडस्ट्रियल यूनिट्स ने अपना जो फ्यूल था वो चेंज कर लिया। अब पाइप्ड नेचुरल गैस के ज़रिए वो अपना इस्तेमाल कर रहे हैं, लेकिन फिर भी ऐसा हो सकता है कि कोई यूनिट जो है वो चोरी छिपे दूसरा फ्यूल ना इस्तेमाल करे। इसके लिए तैंतीस टीमों का गठन किया गया ताकि इसको लागू कराया जा सके। छठा पॉइंट है, पटाखों पे प्रतिबंध लगा दिया गया है दिल्ली में। जैसे हर साल लगाते हैं, इस बार भी पटाखों के उत्पादन, भंडारण, किसी भी तरह की खरीद बिक्री सबके ऊपर प्रतिबंध लगाया गया है। ऑनलाइन डिलीवरी भी नहीं हो सकती और 210 टीमों का गठन किया गया इसको लागू करने के लिए। Real time source apportionment study, IIT Kanpur के साथ हमने स्टडी की है कि इस टाइम दिल्ली में कितना pollution है और वो pollution किस किस वजह से है। मान लो यहाँ पे मैं जहाँ बैठा हूँ यहाँ एक सैंपल लिया जाए एयर का, हवा का, और ये पता करने की कोशिश करें इस हवा में अभी जो pollution है ये व्हीकल्स का है कि ये पराली का है कि ये इंडस्ट्री का है, किसका है। ये आईआईटी कानपुर ने हमारे साथ एक स्टडी की है और इसके लिए एक सुपर साइट बनाई गई है राउज एवेन्यू रोड पे। और इसके अलावा एक मोबाइल वैन है जिसके ऊपर काफ़ी सारे इक्विपमेंट लगाए गए हैं। 20 अक्टूबर से हमें उम्मीद है कि पहली बार इसके कुछ डेटा आना चालू होगा, जिसमें एक तो मौजूदा सोर्स अपोर्शनमेंट होगा कि अभी हवा में कहाँ कहाँ से क्या क्या pollution है, और दूसरा pollution की फोरकास्टिंग भी कोशिश की जाएगी आईआईटी कानपुर के द्वारा। आठवां, पर्यावरण मित्र बनाए गए हैं। अभी तक साढ़े तीन हजार से ज़्यादा वॉलंटियर्स रजिस्टर कर चुके हैं। वो समाज सेवा करना चाहते हैं। दिल्ली के लोगों को ये लोग जा जा के एनवायरनमेंट के लिए, पर्यावरण के लिए जागरूक करेंगे। इसमें कोई भी पर्यावरण मित्र बन सकता है, आप भी बनिए, दिल्ली के सुधार के लिए आप भी योगदान दीजिए। इसका एक मोबाइल नंबर है जिस पे आप मिस कॉल कर सकते हैं अगर आप पर्यावरण मित्र बनना चाहें, eight double four eight double four one seven five eight. दोबारा मैं बताता हूँ, eight double four eight double four one seven five eight. इस पर मिस कॉल करके आप पर्यावरण मित्र बन सकते हैं। एक ई वेस्ट पार्क बना रहे हैं, जो इलेक्ट्रॉनिक कूड़ा निकलता है, ये बहुत ही हैजर्डस होता है, बहुत ही खतरनाक होता है। इस ई वेस्ट कूड़े को की वजह से होने वाले प्रदूषण को रोकने के लिए होलंबी कला में 20 एकड़ का ई वेस्ट पार्क बनाया जा रहा है। इसकी स्थापना के बाद जितना इलेक्ट्रॉनिक कचरा पूरी दिल्ली से निकलता है उसको वहां ले जाएंगे और वहां पे इसकी प्रोसेसिंग साइंटिफिक तरीके से की जाएगी। दसवां पॉइंट है हरित क्षेत्र ग्रीन कवर बढ़ाने के लिए इस साल हमने टारगेट रखा था कि 42 लाख पेड़ लगाएंगे। पहले चरण में हम 33 लाख पेड़ ऑलरेडी लगा चुके हैं।
नौ लाख पेड़ बचे हैं जिसे 15 अक्टूबर से दूसरे चरण में लगाया जाएगा। ग्यारहवां पॉइंट है कि एक 24 बाई सेवन मॉनिटरिंग करने के लिए एनवायरनमेंट की एक ग्रीन रूम और बेहतर, ग्रीन वॉर रूम और बेहतर तरीके से बनाया जा रहा है और ये तीन अक्टूबर से चालू होगा और बेहतर किया जा रहा है। इसमें नौ मेंबर साइंटिफिक एक्सपर्ट्स रहेंगे जो कि लगातार एनवायरनमेंट की एनालिसिस करेंगे और अगले दिन क्या करना है एक्टिविटीज का प्लान बनाएंगे। बारहवां पॉइंट, ग्रीन दिल्ली ऐप बनाया था हमने दो साल पहले और ये बहुत सफ-, सफल हुआ, जनता ने इसको बहुत सराहा, बहुत एक्सेप्ट किया। अभी तक इस पे तिरपन हजार से ज़्यादा कंप्लेंट्स आ चुकी हैं, उसमें से नब्बे परसेंट कंप्लेंट्स का समाधान हो चुका है। आप भी इसको ज़रूर डाउनलोड कीजिए और कहीं कोई अगर आप कचरा जलते हुए देखते हैं, कोई pollution होते हुए देखते हैं, कोई ट्रक pollution कर रहा है कहीं देखते हैं, आप इस ऐप के ज़रिए शिकायत कर सकते हैं, उस पर तुरंत एक्शन किया जाएगा। तेरहवां पॉइंट, हॉटस्पॉट्स। दिल्ली में तेरह हॉटस्पॉट्स की पहचान की गई है, वहाँ पे कड़ी नज़र रखी जाएगी और तरह-तरह के उपाय किए जाएंगे वहाँ पे pollution को कम करने के लिए। चौदहवां पॉइंट, संशोधित graded response action plan GRAP लागू किया जाएगा। इस ग्रैप में एयर क्वालिटी के तीन दिन के फोरकास्ट किया जाएगा और पिछले सालों की तरह इस साल भी दिल्ली में ग्रैप का सुचारू रूप से क्रियान्वयन किया जाएगा। हम सब जानते हैं कि ये दिल्ली की, ऐसा नहीं है कि दिल्ली की हवा अलग है, उत्तर प्रदेश की अलग है, हरियाणा की अलग है, पंजाब की अलग है, जम्मू कश्मीर की अलग है। हवा तो इधर से उधर चली जाती है, उधर से इधर चली जाती है। जब तक हम सारे मिलके कदम नहीं उठाएंगे, कंधे से कंधा मिल, मिला के लड़ाई नहीं लड़ेंगे, तब तक सफल नहीं होंगे। तो हमारा प्रयास रहेगा हम भारत सरकार के साथ मिलके, सी ए क्यू एम के साथ मिलके, एन सी आर के सभी राज्यों के साथ मिलके, अ, प्रदूषण को कम करने की कोशिश करेंगे। मेरी सभी पड़ोसी राज्यों से निवेदन है कि जितने व्हीकल दिल्ली में आते हैं वहाँ से कोशिश करें वो ज़्यादा से ज़्यादा या तो सी एन जी हों या इलेक्ट्रिक हों।